हेलो एवरीवन, Adhyayan Kaksh में आप सभी का स्वागत है। आज इस वीडियो में हम Ego Defense Mechanism के बारे में जानेंगे जो कि फ्रॉइड के द्वारा दिए गए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। Ego Defense Mechanism वो कुछ अनकॉन्शियस प्रोसेस हैं जो कि इंडिविजुअल को anxiety और stress से प्रोटेक्ट करते हैं। इसका अर्थ है कि यह इंडिविजुअल को anxiety और stress से डील करने में उनकी हेल्प करते हैं। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं कि यह कुछ Ego Defense Mechanism है जिनके बारे में हम अभी पढ़ेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं रिप्रेशन की। रिप्रेशन, इसका अर्थ है किसी ऐसे विचार, इच्छा, मेमोरीज, फीलिंग्स को जिसे हम एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे, उन्हें दबा देना। फॉर एग्जांपल, कभी-कभी इंडिविजुअल कुछ पेनफुल मेमोरीज जिन्हें वो याद नहीं रखना चाहता, उन्हें वो दबा देते हैं। नेक्स्ट है रिग्रेशन। इसमें individual age inappropriate behaviour show करता है, मतलब कि वह किसी अर्ली डेवलपमेंटल स्टेज में चले जाते हैं और उस तरह का पैटर्न ऑफ बिहेवियर और इमोशंस को अडॉप्ट कर लेते हैं। साधारण शब्दों में कहें तो इसमें इंडिविजुअल अपने से छोटे उम्र के बच्चों की तरह बिहेवियर शो करते हैं, जैसे कि रोना और wetting the bed, thumb sucking, कुछ इस तरह की चीज़ें उनके द्वारा की जाती हैं। नेक्स्ट है डिनायल। डिनायल का मतलब है किसी चीज़ को मानने से इनकार करना। इसका अर्थ है कि यदि किसी व्यक्ति से कोई सिचुएशन हैंडल नहीं हो रही है या उसके लिए किसी सिचुएशन को हैंडल कर पाना मुश्किल हो गया है, तो इंडिविजुअल उस सिचुएशन को डिनाई या रिफ्यूज़ कर देगा। फॉर एग्जांपल, जब हम किसी इंडिविजुअल को कहते हैं कि स्मोकिंग और ड्रिंकिंग हेल्थ के लिए अच्छी नहीं होती है, लेकिन वो इंडिविजुअल इस बात को एडमिट नहीं करता है। नेक्स्ट है रैशनलाइजेशन। रैशनलाइजेशन का अर्थ है खुद को सेटिस्फाई करने के लिए कोई रीज़न देना। फॉर एग्जांपल, यदि किसी इंडिविजुअल का एग्ज़ाम अच्छा नहीं जाता है तो वो बहुत से रीज़न देता है ताकि वह अच्छा फील कर सके, ताकि उसको बुरा ना लगे, तो अपने आप को सेटिस्फाई करने के लिए वो बहुत सारे रीज़न देगा। नेक्स्ट है प्रोजेक्शन। जब एक इंडिविजुअल खुद के अनएक्सेप्टेबल थॉट्स, फीलिंग्स, मोटिव को दूसरों पर थोपता है तो उसे प्रोजेक्शन कहते हैं। फॉर एग्जांपल कि कई बार आपने सुना होगा, कई बार ऐसा बोल देते हैं कि नहीं मैं तो ऐसा नहीं करता, ये ऐसा करता है। तो जो अपने जो थॉट्स हैं, उसके जो फीलिंग्स है, वो दूसरों के लिए वो प्रोजेक्ट कर रहा है कि मैं ऐसा नहीं करता, वो ऐसा करता है।
नेक्स्ट है सब्लिमेशन। सब्लिमेशन का अर्थ है नेगेटिव फीलिंग्स और इम्पल्सिस को पॉजिटिव में बदलना। इसका मतलब है कि किसी इंडिविजुअल की इम्पल्सिस को सोशली एक्सेप्टेबल वे या अप्रोप्रिएट मैनर में सेटिस्फाई करना। फॉर एग्जांपल, यदि व्यक्ति यदि किसी व्यक्ति को एंगर इश्यूज है तो वो अपनी एग्रेसिव अर्जीज को या एनर्जी को स्पोर्ट्स या किसी और जगह चैनलाइज कर सकता है। नेक्स्ट है डिस्प्लेसमेंट। डिस्प्लेसमेंट का मतलब है कि यदि आप किसी के सामने अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस नहीं कर पाए जहां आप करना चाहते थे और वो किसी और के सामने आपने एक्सप्रेस कर दी, तो वो जो फीलिंग्स थी वो आपने डिस्प्लेस कर दी किसी और से किसी और के लिए। फॉर एग्ज़ाम्पल, यदि कोई व्यक्ति फ्रस्ट्रेटेड है, वो बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन महसूस कर रहा है किसी पर्सन की वजह से या किसी और चीज़ की वजह से, तो वो अपना जो फ्रस्ट्रेशन होगा वो किसी और व्यक्ति पे निकालेगा। फॉर एग्ज़ाम्पल, कई बार इंडिविजुअल क्या करते हैं, कई बार हम ऐसा करते हैं कि किसी और चीज़ का गुस्सा आया होता है और किसी और पे निकाल देते हैं, किसी और चीज़ पे निकाल देते हैं। तो जो गुस्सा था, जो फीलिंग थी, हमने वो डिस्प्लेस कर दी किसी और जगह से किसी और जगह पर। नेक्स्ट है आइडेंटिफिकेशन। आइडेंटिफिकेशन का अर्थ है किसी और की तरह बनने की कोशिश करना या अपने आप को किसी और के साथ एसोसिएट करना। फॉर एग्ज़ाम्पल, यदि आप किसी को एडमायर करते हो तो कहीं ना कहीं आप उसकी तरह बनने की ट्राई करते हो, आप अपने आप को आइडेंटिफाई करते हो उस तरीके से जिस तरीके से आप उसको देखते हो। नेक्स्ट है कंपनसेशन। कंपनसेशन का अर्थ है यदि कोई इंडिविजुअल किसी एरिया या फील्ड में अच्छा नहीं कर पाता है तो उसमें नाकामयाबी के डर से वो किसी दूसरी फील्ड में ज़्यादा मेहनत करता है और उसमें एक्सेल करता है, ताकि वो जो कमियां थी उनको वो यहाँ पे कंपनसेट कर सके, ताकि उस फील्ड में जो चीज़ें रह गई थी उसको वो इस फील्ड में ज़्यादा मेहनत करके उनको कंपनसेट कर ले। नेक्स्ट है ह्यूमर। इसमें इंडिविजुअल अपने आप को कुछ इस तरह से एक्सप्रेस करता है ताकि उसे कोई इमोशनल डिस्कम्फर्ट महसूस ना हो। फॉर एग्ज़ाम्पल, यदि कुछ ऐसी चीज़ है जो हम दूसरों को नहीं बता सकते क्योंकि हमें उस चीज़ को बताने से थोड़ा डिस्कम्फर्ट महसूस हो रहा है या हमें अच्छा नहीं लगेगा, तो तो हम उसको ऐसे मजाक मजाक में बोल देते हैं ताकि हमें कोई भी डिस्कम्फर्ट महसूस ना हो, हमें बुरा ना लगे। नेक्स्ट है फैंटेसी। कभी कभी इंडिविजुअल ऐसा करते हैं कि किसी स्ट्रेसफुल सिचुएशन को अवॉइड करने के लिए इंडिविजुअल फैंटेसीज में रहना पसंद करते हैं। नेक्स्ट है एक्टिंग आउट। जब इंडिविजुअल अपनी फीलिंग्स या थॉट्स को एक्सप्रेस नहीं कर पाते तो कई बार वो एक्सट्रीम बिहेवियर शो करते हैं, जैसे कि दीवार पर ज़ोर से पंच कर दिया या बुक को ऐसे फेंक दिया, किसी और चीज़ को कहीं और मार दिया। तो कुछ इस तरह के बिहेव एक्सट्रीम बिहेवियर शो करते हैं। आई होप कि आपको आज का छोटा जैसा वीडियो अच्छा लगा हो और आपको Ego Defense Mechanism समझ आ गए हो। कई बार यहाँ से डायरेक्टली और इनडायरेक्टली क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, तो आपको पता होना चाहिए कि हम कब इंडिविजुअल किस तरह का Ego Defense Mechanism यूज़ कर रहा है। यदि आपको कुछ डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। Thank you.